चलो जी, अब बात कर करें फॉरेक्स। फॉरेक्स में अगर मैं कहूँ तो एक क्वेश्चन ही है जो ऐसा नया था, और इसके अलावा इसके अलावा इसके अलावा एक क्वेश्चन जो मैंने आपसे करवाया रहा होगा पहले और उसको रटवाया था कि यार, और मैंने बोला भी था आईसीएआई को ऐसे करना चाहिए, उन्होंने चेंज किया आईसीएआई ने, तो दूसरा क्वेश्चन मुझे वो आपसे डिस्कस करना। तो पहला क्वेश्चन डिस्कस कर रहा है फॉरेक्स का, और फॉरेक्स में ये जो क्वेश्चन आया था ये आया था एग्जाम का क्वेश्चन है नवंबर 2023, ऑप्शन हेजिंग का क्वेश्चन है। था क्या सर क्वेश्चन, एक बार पढ़े। हाँ जी, लिखा a Japanese company import. Sir कोई जापानीज कंपनी, जापान में क्या चलता है सर? जापान में चलता है ये, कोई जापानीज कंपनी है और उसने इंपोर्ट किया है तो पेबल है, और यहाँ चलता है ये, और कहाँ से इंपोर्ट किया है? यूएस से, तो सर डॉलर का पेमेंट है, dollar one million, one million मतलब छः zero, one million dollar payable है, दस lakh dollar. The chief financial officer of a company wishes to know the best strategy for protection against uncertainty. किस बात का डर सर? डर इस बात का कि जब भी हमको पेमेंट करना है, हमें, हम मतलब हम जापान के हैं, हमें जो पेमेंट करना वो तो येन में, डॉलर में पेमेंट करना है, तो हमें इस बात का डर कहीं डॉलर का रेट बढ़ना चाहे, डर तो इसी बात का, इसको हमें प्रोटेक्ट करना है। ठीक है जी। For the payment that has to be made, और पेमेंट जो होना है वो आज नहीं होना है, पेमेंट जो होना है वो कब होना है, वो होना है सर तीन महीने बाद। Financial team of the company has collected the following option for the evaluation. सबसे पहले एक्सचेंज रेट दे रखा है, और एक्सचेंज रेट में अच्छी बात है कि करेंसी कौन सी है सर, डॉलर, और रेट डॉलर का ही दिया है तो लॉटरी लग गई। अब हमें डॉलर के विषय में ही बात करनी है, हमें किस बात का डर सर? डॉलर बढ़ ना जाए, और बढ़ने के लिए अगर ऑप्शन हेजिंग में जाना है तो कौन सा ऑप्शन सर? Call option. अच्छा, बिड रेट और आस्क रेट दोनों दे रखा है, हमारे लिए काम का। सर हमें डॉलर खरीदना है और तीन महीने में खरीदना है, तो हमारे लिए ये काम का रेट है 145। सिक्स मंथ वाला बेकार दे रखा, स्पॉट से हमें कोई लेना देना नहीं है। तो पहला आप क्या कर सकते हो, आप फॉरवर्ड कवर कर सकते हो। दूसरा आप ऑप्शन मार्केट में भी जा सकते हो। अगर मुझे ऑप्शन खरीदना है तो मुझे जिस बात का डर है तो मैं कौन सा ऑप्शन खरीदूंगा, मैं कॉल ऑप्शन खरीदूंगा। तो ऑप्शन मार्केट में अगर देखा जाए, ओहो भाई साहब भाई, कॉल भी दे रखा है, पुट भी दे रखा है, कॉल पुट कॉल पुट, और अलग अलग स्ट्राइक प्राइस पे है। अगर अलग अलग स्ट्राइक प्राइस है तो प्रीमियम अलग अलग होगा। हमें रिसर्च नहीं करना है कि कॉल में प्रीमियम किसमें ज्यादा होगा, पुट में किसमें, हमें रिसर्च नहीं करना, हमें एग्जाम का कुछ एग्जाम फाइट करनी है, ठीक है सर। और हमें लग रहा है कि फ्यूचर में जो प्राइस है वो ये हो सकता है, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। इससे हम ये डिसाइड करेंगे कि हमें ऑप्शन एक्सरसाइज करना चाहिए कि नहीं करना, ठीक है। और मैंने आपको ऑप्शन पढ़ाते वक्त, फ्यूचर पढ़ाते वक्त नहीं, ऑप्शन पढ़ाते वक्त एक चीज बोला था, और मैंने कहा था कि एक्चुअल में फिजिकल डिलीवरी होगी। मतलब सर अगर हम कॉल ऑप्शन खरीदते तो कॉल ऑप्शन का मीनिंग क्या है, राइट टू बाय। हाँ सर, हमें खरीदने का अधिकार है, राइट टू बाय। तो एक्चुअल में हम खरीदेंगे, पूरा ऑप्शन हेजिंग में हमने एक्चुअल में स्टॉक एक्सचेंज से डिलीवरी लिया है, ठीक। और सर पुट ऑप्शन का मीनिंग क्या है, पुट ऑप्शन का मीनिंग होता है राइट टू सेल, बुक का मीनिंग। ये कौन सा हो गया कॉल, और ये कौन सा हो गया पुट, ठीक है sir. Suggest the best strategy for CFO of the Japanese company to protect against uncertainty with respect to the following alternatives. First, forward cover. Second, 3 month का कॉल ऑप्शन बाय करेंगे और स्ट्राइक प्राइस है 145, तो बोले इस पे हम कॉल ऑप्शन खरीदेंगे, ठीक है भाई। सेल 3 मंथ पुट, हद कर दिया, पुट ऑप्शन आप राइट कर रहे हो और उससे हेज कर लोगे, कुछ भी करते हो यार, बताऊंगा। कॉल और पुट, कॉल खरीदेंगे, हाँ ये हेजिंग का एक तरीका, ये मैं एग्री हूं, पर सिर्फ खुला पुट आप राइट कर रहे हो, ऐसे कैसे हेजिंग हो जाएगी यार। चलो कुछ नहीं कर सकते। और किस में क्वेश्चन बनाना ऐसा कुछ बोला नहीं, हम मिलियंस में क्वेश्चन बना ले तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अगर हम फॉरवर्ड कवर करने जाए तो वन मिलियन डॉलर खरीदेंगे 145 के हिसाब से, तो 145 मिलियंस लगेगा, बात खत्म। पहला वाला तो शायद ही कोई गलत किया होगा। कहाँ है आखिर पहले वाले का आंसर 145 मिलियंस, ये इसमें मुझे कुछ करवाना ही नहीं, ठीक है, ओके। दूसरा खुला कॉल खरीदते, ओके, अब यहां ध्यान देना, और किस रेट पे, इस रेट पे। इसका मतलब, अ, बुक का मीनिंग बोलूं, हाँ, कि स्टॉक एक्सचेंज हम तैयार है, हम आपसे डॉलर इतने का खरीदने को तैयार है।
अगर मार्केट में इससे ज्यादा होगा, अगर मार्केट में इससे ज्यादा होगा तो स्टॉक एक्सचेंज हम आपसे खरीद लेंगे और एक्सरसाइज कर लेंगे मतलब। और सर इससे ज्यादा नहीं हुआ तो हम क्यों एक्सरसाइज करेंगे, हम तो मार्केट से खरीद लेंगे। खरीदने का रेट क्या दिया है, 145.06, 145.0 खरीदने का रेट, मतलब हम खरीदेंगे, कस्टमर खरीदेगा ना यार। तो बताओ हमें इस रेट पे खरीदना चाहिए कि हमें इस रेट पे? कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज होगा कि नहीं होगा? सर हमें तो सस्ते में खरीद लेना चाहिए ना। कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं होगा, कॉल ऑप्शन लैप्स हो जाएगा, अब हमारे काम का नहीं है। तो हमें एक डॉलर इतने का पड़ेगा, पर हमको कॉल का प्रीमियम तो देना ही पड़ेगा। ओके, बिल्कुल ध्यान से समझना, क्या कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज होगा? नहीं होगा, पर हमें प्रीमियम तो देना पड़ेगा। सर प्रीमियम किस पे लगेगा? बहुत काम की चीज है। प्रीमियम लगेगा इस पर, कितना परसेंट? ये इतना जाएगा, और साथ में हमें कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं होगा, हम इतने का खरीद लेंगे। तो देखो कैसे होगा, बिल्कुल ध्यान से, इस पे 1.676766% ऐड मत कर देना। करना क्या है, इसका पहले प्रीमियम निकाल दो, 145.20 इंटू 1.6766 परसेंटेज, ये आ गया, ये प्रीमियम पर डॉलर आ गया, प्लस 145.05, तो ये आ गया 147.48, और यहाँ जाएगा 145 47.48 मिलियन। अगर हम खुला कॉल बाय करते तो कुछ नहीं करना, जिस स्ट्राइक प्राइस है उसके हिसाब से प्रीमियम होगा, और हम कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करेंगे। हम जो मार्केट में कम भाव में मिल रहा तो हम मार्केट से खरीद लेंगे। तो टोटल कैश आउटफ्लो जाएगा हमारा 147.48 मिलियन। सर यहाँ भी कोई दिक्कत नहीं, ये भी हमारा हो गया, ये हो गया, ये हो। Sir three month put option four one forty five point two zero के हिसाब से हमने सेल किया। ये बिल्कुल अजीब सी बात है, अब समझने की कोशिश करना। मैंने पुट ऑप्शन राइट किया है, मतलब यार सामने वाला ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा, बदले में मुझे प्रीमियम मिलेगा, मैं एग्री हूं। सामने वाला पुट ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा, कब करेगा? अगर इस रेट से कम हो जाता है, अगर मान लो 120 हो जाता है, समझना समझना, अगर सर डॉलर का रेट 120 हो जाता है तो सामने वाला हमें डॉलर बेच देगा, और बेचने का रेट किस रेट पे बेचेगा? 145.20। It means मुझे किसी भी हालत में अगर रेट कम भी हो जाता है तो दिक्कत, क्योंकि मुझे तो डॉलर लग रहा है, मुझे 145.20 के हिसाब से खरीदना ही पड़ेगा।
नो डाउट मुझे प्रीमियम मिल रहा है, फायदा है, लेकिन सर अगर डॉलर का रेट 200 हो गया, मान लो 200 हो गया, तो भाई फिर सामने वाला ऑप्शन एक्सरसाइज ही नहीं करेगा, वो मुझे 145 के हिसाब से क्यों बेचेगा, वो तो करेगा नहीं, पर मुझे तो डॉलर लग रहा है, तो फिर मुझे 200 रुपए के हिसाब से खरीदना पड़ेगा डॉलर। ये सबसे दुख की बात है। यहाँ ये कहाँ हैचिंग हो गई, तो जबरदस्त रिस्क है भाई। बस इतना है कि आपको प्रीमियम मिल जा रहा है, ये कैसे हो सकता है, ये कैसे लिख सकता है इंस्टीट्यूट? खुला पुट ऑप्शन आपने खरीद, राइट कर रहे हो, वो भी राइट कर रहे हो आप ऑप्शन। ओके सर, क्वेश्चन करवाओ एग्जाम पास में, एग्जाम में कैसे करना इस मैटर पे। अच्छा सेल कर, यहाँ सामने वाला सेल करेगा, सेल करने का रेट हाँ हमको ये देखना पड़ेगा, हमें खरीदना है ना, यस, सामने वाला बेचेगा, ओके, और उसके बेचने का रेट है 145.20। हमने पुट ऑप्शन क्या किया है, सेल, सेल किया मतलब राइट किया। अब बताओ 145.20 हम पुट ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे कि नहीं करेंगे? सर इससे कम होगा तो सामने वाला एक्सरसाइज करेगा। सेल राइट किया हमने, पुट ऑप्शन बात समझ में नहीं, सामने वाले को बेचने का अधिकार है। बिल्कुल ध्यान से समझो, यहाँ रेट में फंस सकते हो सर, हाँ सर, सर सही में सीरियसली फंस सकते कि कंपैरिजन किससे करना, हमें इसको देखकर डिसाइड करना है कि सामने वाला ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा कि नहीं करेगा। बिल्कुल ध्यान से, सामने वाला, मैंने राइट किया है पुट, इसका मतलब सामने वाले को अधिकार है कि वो मुझे डॉलर बेच सकता है, मुझे इतना में बेच सकता है, चाहो तो, चाहो तो अब वो मार्केट में भी बेच सकता है, दूसरे बैंक को भी बेच सकता है। अब बताओ सामने वाला एक्सरसाइज करेगा कि नहीं करेगा, मुझे तो इससे कंपैरिजन करना पड़ेगा ना भाई। भाई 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 सुनो सुनो सुनो, क्या इससे कंपैरिजन करना पड़ेगा? यस, मैं आपको कहता हूं, मैंने आपको पुट ऑप्शन राइट किया, मैं आपसे कह रहा हूं कि आप चाहो तो मुझे इस रेट पर बेच सकते हो अगर आपका दिल है, नहीं तो आप बैंक को इस रेट पर बेच सकते हो। तो आप बैंक को क्यों बेचोगे, आप तो मुझे बेचोगे, आप तो पुट ऑप्शन एक्सरसाइज करोगे। यस, आप पुट ऑप्शन एक्सरसाइज करो। सर प्राइस गिरने पे पुट ऑप्शन ना तो हम तो एक्सरसाइज करेंगे बेटे, लेकिन यहाँ फंस जाओगे ना, ये रेट ले कि ये रेट ले, पुट ऑप्शन एक्सरसाइज होगा। इस हिसाब से मुझे खरीदना पड़ेगा डॉलर, और पुट ऑप्शन का प्रीमियम नो डाउट प्रीमियम मुझे मिलेगा, तो प्रीमियम मैं क्या कर दूंगा 140, ये वाला पुट माइनस कर दूंगा, it means 145.20 minus, इसी से माइनस करना पड़ेगा 1.7414 परसेंटेज, तो 142.67 का मुझे पड़ेगा, 142.67 मिलियन खर्च होगा, 142.67। सारी कहानी बता दिया हूं।
ये स्ट्रेटेजी मुझे सबसे अच्छी लगती। बाई किया है कॉल और सेल किया है पुट 146 के हिसाब से। मतलब सर मैं जानता हूँ डॉलर का रेट बढ़ने वाला है, बढ़ने वाला है तो मैं बढ़ेगा, अगर बढ़ेगा तो मैं कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज कर लूँगा, 146 के से ऊपर गया तो कॉल एक्सरसाइज कर लूँगा, ठीक, टेंशन ही खत्म है। 146 का से ज़्यादा मुझे पड़ेगा नहीं, प्रीमियम को इग्नोर कर रहा है, 146 का मुझे पड़ेगा। पर जबकि मुझे, अब सुनना ध्यान से, जबकि मुझे पता है कि डॉलर का रेट बढ़ने वाला है और मैं, मैंने कॉल ऑप्शन खरीद भी लिया, अपने आप को प्रोटेक्ट कर लिया, पर बदले में मुझे क्या देना पड़ रहा है, प्रीमियम। तो ना यार प्रीमियम की रिकवरी भी तो कर लेते, एक काम करते, जब बढ़ेगा ही आपको मालूम है तो आप, आप एक काम करो, आप पुट ऑप्शन राइट भी कर दो, समझ रहे हो ना, प्रीमियम की रिकवरी भी तो होगी, आपको भी मालूम है कम जाएगा नहीं, कम अगर होता है तो सामने वाला एक्सरसाइज करेगा तो भी तो मुझे 146 के हिसाब से देगा। सुनो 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 सुनो, बड़ी जबरदस्त स्ट्रेटजी है यार। अगर यार मैंने पुट ऑप्शन राइट किया, अगर रेट कम भी होता है दिक्कत की बात नहीं, मुझे सामने वाला 146 के हिसाब से देगा ही देगा। और सर अगर रेट बढ़ता है तो मैं कॉल एक्सरसाइज करूंगा तो भी मुझे 146 के हिसाब से डॉलर पड़ेगा ही पड़ेगा। बस सिर्फ खुला कॉल खरीदने से जो मेरा प्रीमियम जा रहा था, पुट राइट करने की वजह से वो प्रीमियम आ जाएगा, थोड़ी रिकवरी तो होगी। ओके सर, तो सोचे क्या करना है। यस, पहली बात बताओ, रेट अगर ये हो जाता है, इससे बढ़ेगा तो कॉल एक्सरसाइज, पर ये तो कम हो गया तो कॉल एक्सरसाइज करने की जरूरत नहीं है। सर इससे कम होगा तो सामने वाला क्या पुट एक्सरसाइज कर देगा? यस, तो फिर मुझे 146 के हिसाब से खरीदना ही पड़ेगा। कॉल मेरा लैप्स हो गया, पर पुट तो सामने वाला एक्सरसाइज करेगा और वो मुझे 146 के हिसाब से बेचेगा। ठीक है, अब हम कैलकुलेशन किसका कर ले, प्रीमियम का। कॉल का प्रीमियम क्या होगा भाई? कॉल का प्रीमियम सर देना पड़ेगा और पुट का प्रीमियम माइनस होगा। तो 146 लिखना, पहले 146 लिखना, कॉल का प्रीमियम 146, 146 इंटू 1.3505 परसेंटेज, तो ये सर प्लस हो जाएगा 1.972 ऐसा कुछ, और पुट का प्रीमियम 146 इंटू two point two point one double zero six percentage, और ये क्या हो जाएगा minus three point zero six seven, ऐसे करके निकालोगे इंटू 1 मिलियन कर ले।
सर तो आप वन फोर में से क्या हो गया था, मुझसे यहाँ गलती क्या हो रही थी मालूम? वन फोर्टी सिक्स मैंने कहा कॉल का प्लस करना है, तो मैंने क्या कर दिया था, आप कर सकते हो ऐसा। मैंने क्या किया, one forty six plus one point three five zero five percentage call का प्रीमियम ऐड कर दिया, उसी में से माइनस कर रहा था, कैलकुलेटर नहीं चला सकते यहाँ भाई, ये भी मुझे इसी का निकालना और ये भी इसी का निकालना, यहाँ गलती हो सकती है। That's it. बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी है, ये बेकार पॉइंट है, कोई सेल सिर्फ खुला आप पुट राइट नहीं कर सकते, कॉन्सेप्चुअल गलत, ये सही है बिल्कुल। खैर तो आप समझ ही गए कि क्या करना है। यस सर, पॉइंट नंबर फोर में मेरे ख्याल से आंसर आ जाएगा, आप देख लेना, ठीक है। ठीक है सर, ठीक है, बात समझ में आ गया। Less receipt of net premium, net premium उसने कर दिया, ठीक है, अच्छी बात है। नेट प्रीमियम समझ रहे हो ना? हाँ सर, नेट प्रीमियम मतलब अब हम समझ गए, आप नहीं भी बताओगे तो हम शॉर्टकट मार लेते, हम इसमें से ये माइनस कर देते जो भी डिफरेंस आता, क्योंकि पुट का माइनस करना तो 146 में जो भी डिफरेंस आता माइनस कर देते। हाँ जी, आप समझदार। That's it. ये क्वेश्चन भाई साहब करके चले जाना, करके चले जाना, ये क्वेश्चन अच्छा आया था और इस पे शायद मैंने ज़्यादा टाइम लगा भी दिया, 16 मिनट, इतने में तो क्वेश्चन बन जाता है। ओके, ये क्वेश्चन आपकी बुक में है ऑलरेडी। इसमें दिक्कत ये बस आ रही थी कि यार जो मार्जिन है, देखो सुनना ध्यान से, ये इंटर बैंक रेट है, ये भी इंटर बैंक रेट है, आपकी बुक में ये क्वेश्चन है ऑलरेडी। और हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था सर ये रेट कौन सा दे रखा, अगर देखोगे आपको यहाँ देख रहे हो ये रेट, तो सर ये रुपीस पर डॉलर रेट है, बिल्कुल ये क्वेश्चन कर चुके हो आप। और ये सर फिर उस हिसाब से ये क्या हो गया, ये हो गया Singapore dollar पर डॉलर, यूएस डॉलर, इसकी मदद से मुझे रुपीस पर सिंगापुर डॉलर निकालना था। तो मैंने बात का, तो मैंने ये स्वैप को क्या किया होगा, प्लस या माइनस किया होगा, जो भी करना था मैंने किया। अब स्वैप किया और इसकी मदद से मैंने ये निकाल लिया, ठीक है, ओके, ज़्यादा टाइम पास नहीं करूँगा। कितना निकाल लिया मैंने, forty nine point five one double zero, दो मैंने बात का और इसको मैं नाम दे रहा हूँ रुपीस पर डॉलर। ऐसे इसमें भी स्वैप का एडजस्टमेंट किया और इसकी मदद से मैंने सिंगापुर डॉलर पर डॉलर निकाल लिया 1.7154। लेकिन ये इंटर बैंक रेट है, हाँ सर, और इंटर बैंक रेट है तो मुझे इंटर बैंक रेट है ही, क्योंकि मार्जिन दिया हुआ है। तो मैंने कहा यार मार्जिन का एडजस्टमेंट तो करना पड़ेगा, और मार्जिन क्या दिया, 5 पैसा।
तो पहले इंस्टीट्यूट ने क्या किया था, पांच पैसा सिर्फ और सिर्फ रुपए वाले रेट में ऐड किया था, जबकि मेरा क्या मानना था, मैंने आपसे डिस्कस भी किया था कि ये क्रॉस रेट के बाद ऐड होना चाहिए, और इंस्टीट्यूट ने सुधार लिया, ये ऐड यहाँ नहीं होगा, ये होगा क्रॉस रेट के बाद, मतलब आंसर आना चाहिए था। आईसीएआई ने आंसर सुधार चुका है, तो प्लीज आप भी क्रॉस रेट के बात करना। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए रुपीस पर सिंगापुर डॉलर, तो 49.5100 divided by 1.7154, 49.5100 divided by 1.7154, जो भी आया सर 28.8621। और पाँच पैसे हमको अब यहाँ ऐड करना पड़ेगा, हम खरीद रहे हैं ना, प्लस पॉइंट पाँच पैसा जीरो फाइव, तो फाइनल आंसर आएगा आपका 28.9121। प्लीज इस आंसर को चेक चेंज कर लेना, 28.9121। ठीक है जी, ओके। फॉरेक्स में इतना ही है, बंद कर रहा हूँ मैं, फॉरेक्स खत्म। एक क्वेश्चन अच्छा था, कॉल ऑप्शन वो देख के चले जाना, ये तो सिंपल क्वेश्चन।